प्राची ने आंखें खोली और बड़ी फुर्ती से उठी। बाप रे, आठ बजे बज गए। यह कैसे हो सकता है? मैं पिछले कई सालों से इतनी देर तक नहीं सोई हूँ, फिर आज यह कैसे हो गया? आज पीहू की तो स्कूल गई, सुशांत को अब ऑफिस के लिए देर हो जाएगी। फालतू में अब उनकी बातें सुननी पड़ेगी। वह सब तो ठीक है, लेकिन माँ जी वह दिन भर में कितनी बकबक करेगी, और मुझे इतनी देर कैसे सोने दिया उन्होंने। अब तक तो उन्होंने घर सिर पर चढ़ा लिया होगा। क्या हुआ होगा? प्राची जल्दी से उठने लगी। सुशांत खुश चेहरे के साथ आया। वह भी तैयार होकर, गुड मॉर्निंग प्राची, क्यों उठी तुम? सो जाओ ना आराम से, मैं आज लंच कर लूँगा ऑफिस में। सच कहूँ तो मुझे जाने की इच्छा नहीं है, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण मीटिंग है ना, मुझे इसलिए जाना ही पड़ेगा। पर मैं जल्दी आ जाऊंगा शाम को, बाहर जाएंगे घूमने, बाय। प्राची को बिना कुछ कहे सुशांत ने उसे गले से लगा लिया और उसके माथे को चूम कर चला गया। प्राची झट से बाहर आई। किचन से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही थी और जब वह बाहर आई तो पापा जी की थाली में इडली वड़े दिखाई दे रहे थे। सांभर से बहुत अच्छी महक आ रही थी, लेकिन वह पैकेट से सांभर नहीं निकाल पाए। यह लोग कंटेनर में ठीक से क्यों नहीं दे सकते? अगली बार कंटेनर घर से ही दे देना। और इस घर में मुझे एक चम्मच भी नहीं मिलता, पापा जी बोले। रुकिए जी आप ज़रा, मैं निकाल देती हूँ, नहीं तो आप सब सांभर नीचे फर्श पर गिरा दोगे, मेरा काम बढ़ा दोगे। और आपके सामने ही तो है चम्मच, आपको तो कुछ कैसे नहीं मिलता क्या पता। एक काम करो, आप यह प्लेट लेकर टेबल पर बैठो, मैं देती हूँ सांभर और चटनी निकाल कर। और धीरे बोलो ज़रा, बहू कभी नहीं सोती इतनी देर तक, आज सोई है तो शांत रहें, नहीं तो आपकी आवाज़ से उठ जाएगी वह। बहू जब उठेगी तब दूंगी गर्म करके उसे भी, यह उसका मनपसंद नाश्ता है। प्राची आश्चर्य से यह सब देख रही थी। अरे बहू उठ गई, तुम क्यों उठी? चलो अच्छा हुआ उठ गई, तुम्हारे पापा जी तुम्हारे मनपसंद का वड़ा सांभर लाए हैं, गर्मा गर्म खा लो, फिर बाद में चाय पियेंगे साथ में। माँ जी ने प्राची को टेबल पर बिठाया। पीहू कहाँ है, दिखी नहीं? प्राची ने पूछा। अरे बहू, मैं उसे स्कूल बस में बैठा कर आया। गई वह स्कूल, होशियार हो गई है अब अपनी पीहू, जल्दी जल्दी करती है सब अपने काम, तकलीफ नहीं देती है वह अब। हाँ बैग बहुत भारी है पर उसकी। वे लोग यह नहीं समझते कि बच्चे पर इतना बोझ नहीं डालते हैं। मुझे क्या बोली वह पता है? बोली दादाजी मैं बिग गर्ल हो गई हूँ अब, और गुड गर्ल भी। अब मैं आ जाऊंगी अकेली घर पर, आप मत आइए मुझे लेने के लिए। दादाजी पोती की प्रशंसा में मग्न थे। हाँ हाँ, मेरी बेटी समझदार हो गई है, सिर्फ दूध पीने को नाटक करती है, लगातार बड़बड़ करती रहती है, बस खाना ही ठीक से नहीं खाती।
अन्नपूर्णा उसके पेट में है, इतनी ऊर्जा कहाँ से आती है क्या पता। अरे प्राची खाओ तुम वड़ा सांबर, ठंडा हो जाएगा, और चिंता मत करो तुम। मैंने पीहू को पराठा करके दिया है छोटा सा, खाया उसने, और टिफिन में भी ले गई। माँ जी बोली, क्या पापा जी मान जी, मुझे उठाना चाहिए था ना, आपने क्यों किया सब काम? जाने दो, खाने में क्या बनाऊं? प्राची ने अपराध बोध से कहा। प्राची तुम कुछ मत करो, तुम्हारी बीसी है ना, आज तो मस्त मौज करो। हमारे पड़ोसी में वह चंदा आती है ना, खाना बनाने के लिए उसे बोला है मैंने, आज से रोटी बनाने के लिए, बाकी का मैं कर लूंगी। तुम कितना काम करोगी अकेली? तुम्हारी क्लास, पीहू का होमवर्क, बाहर के काम, यह सुशांत भी कुछ काम करके मदद नहीं करता। तुम्हें सबके पीछे पीछे दौड़ना पड़ता है। अब आराम किया करो। तुम नहीं तो ऐसा करो ना, तुम और सुशांत चार दिनों के लिए घूमने चले जाओ। बहुत दिन हो चुके, वैसे भी तुम दोनों कहीं गए नहीं हो। पीहू को यहाँ ही रहने दो, हम संभाल लेंगे उसे। आपको भी एक दूसरे के साथ वक्त बिताने की जरूरत है। माँ जी बोली। नाश्ते के बाद माँ जी ने चाय बनाई और तीनों ने बातें की और चाय पी। प्राची का दिन अच्छा गया। बीसी की सहेलियों के साथ मस्ती की। कल उसका खास दिन था, लेकिन आज उसका जन्मदिन उसकी सहेलियों ने मनाया। उस वजह से वह कुछ ज्यादा ही खुश थी। सुशांत जल्दी घर आऊंगा ऐसे बोला था, पर आया ही नहीं। दोस्त की आज पार्टी थी तो वह घर देर से आने वाला था। माँ जी और पापा जी भी सो गए। पीहू को लेकर प्राची भी सो गई। कुछ समय बाद प्राची को बहुत आवाज़ सुनाई देने लगी। वहां अचानक उठ गई। पीहू उसके बाजू में नहीं थी। वह डर गई और हॉल में आई। हर तरफ अंधेरा था और अचानक रोशनी आ गई। हैप्पी बर्थडे टू you अचानक जोर से बोले। माँ जी, पापा जी, सुशांत सब हंसकर उसे विश कर रहे थे। पीहू ने दादी की मदद से सुंदर केक बनाया था। प्राची ने केक काटा और सबको खिलाया। सभी खुशी के मारे सो गए। फिर बाद में सुबह प्राची उठकर देखती है तो पास में सुंदर सा ग्रीटिंग कार्ड था। उसकी बेटी पीहू ने खुद के छोटे हाथों से बनाया था। वह कार्ड देखकर प्राची बहुत खुश हुई। उतने में एक बड़ा टेडी बियर चलते हुए उसके पास आया। सरप्राइज मम्मा, यह मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल लिया है, मेरे पिंगी बैंक में से सेविंग करके। प्राची को गले लगाकर उसकी लाडली बेटी बोली। प्राची की आंखों से खुशी के आंसू छलक पड़े। अब सुशांत की बारी थी। उसने प्राची से कहा कि वह अपनी आंखें बंद कर ले और उसके लिए लाया हुआ खूबसूरत हीरो का हार उसके गले में डाल दिया और उसे आईने के सामने खड़ा कर दिया। वाह, अब सच में वह हार कितना खूबसूरत लग रहा है। सुंदर लग रही है मेरी रानी, लगता है जैसे यह तुम्हारे लिए ही बना है। सुशांत ने खुशी से प्राची को गले लगा लिया। तभी प्राची कुछ कहने ही वाली थी कि माँ जी पापा जी आ गए। यह दुनिया की सबसे अच्छी बहू रानी के लिए, मतलब हमारी बेटी के लिए है।
माँ जी पापा जी ने कश्मीर का टिकट प्राची के हाथों में रखा और प्राची उनके पैरों पर आशीर्वाद लेने के लिए झुकी, लेकिन माँ जी ने उसे गले लगा लिया। पापा जी ने सर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया। यह क्या माँ जी पापा जी, इतना बड़ा सरप्राइज! वास्तव में इसकी कोई जरूरत ही नहीं थी। और हम सिर्फ हम दोनों ही क्यों जाएं? प्राची ने उत्साह से कहा। नहीं नहीं, हम बूढ़े लोग क्या करेंगे वहाँ, वैसे भी आप दोनों को इसकी ज़्यादा ज़रूरत है। और हम पीहू का भी अच्छे से ख्याल रखेंगे ताकि आप दोनों फुल एंजॉय कर सके। वो सेकंड हनीमून क्या बोलते हैं ना, वो आप आ जाओगे तो हम चले जाएंगे। पापा जी ने धीरे से सुशांत को आंख मारी। प्राची और सुशांत दोनों शर्मा गए। चलो पैकिंग करो, आपको कल सुबह निकलना है। और आज क्या क्या खाना बनना है? आज प्राची की पसंद का माँ जी ने फरमान किया। दिन आनंद में गया। शाम को प्राची की आरती करके माँ जी पापा जी ने उसे ढेर सारा आशीर्वाद दिया। प्राची इस प्यार से पूरी तरह अभिभूत थी। पूरी तैयारी हो गई थी। कल सुबह जल्दी जाना है, इसलिए बैग भर के सुशांत प्राची तैयार थे। कश्मीर के सपने देखकर प्राची को कब नींद आ गई वह उसे समझ में नहीं आया। दोनों कश्मीर पहुंच गए जैसे स्वर्ग ही हो। कितना खूबसूरत था सब कुछ। सुशांत प्राची सब भूलकर एक दूसरे में खो गए थे। यह हंसी वादियां, ये खुला आसमां। सुशांत गाना गा रहा था और प्राची जैसे नई नवेली दुल्हन की तरह शर्मा रही थी। एक दूसरे के ऊपर बर्फ के गोले फेंककर छोटे बच्चों जैसे दोनों मस्ती कर रहे थे। दोनों आज आइस स्केटिंग के लिए आए थे। बर्फ में ठीक से खड़े होने में असमर्थ प्राची एक दूसरे को ठीक करने के दौरान अपना संतुलन खो बैठी और वह जोर से गिर गई। आंखें खोलकर देखती है तो क्या, उसके बैग के ऊपर से वह गिर गई थी। बाजू में सुशांत सोया हुआ था, मतलब वह सपना था। इतने में बेल बजी, दूध वाला आया होगा। वह बाहर आए उतने में उसकी सास उससे बोली, अरे प्राची, हर रोज कैसे देर से उठती हो तुम? पंद्रह मिनट देर हो गई आज तुम्हें। जल्दी करो, अब चाय बनाओ और नाश्ते में कुछ अच्छा नमकीन बनाओ। और मेरी सहेली आने वाली है, आज कुछ अच्छा खाना बना उनके लिए। और हाँ, घर पर ही रहना, आज कहीं बाहर मत जाना। माँ जी की रोज की कटकट चालू हो गई और प्राची सचमुच सपने से हकीकत में आ गई। हमेशा की तरह हर कोई उसका जन्मदिन भूल गए थे। रोज रोज की भागदौड़, घर के कामकाज, सास के ताने, ससुर की फरमाइश, पति की धुन पर नाचने और बेटी की लीला देखने में वक्त उसका दिन कब खत्म होता था वह उसे भी समझ में नहीं आता था। जिंदगी भर दिन खराब लगने लगी, लेकिन कल उसने बहुत अच्छा दिन जिया। लेकिन इस एक रात के मीठे सपने में उसने इतने खुशनुमा पल जी लिए थे जो उसके लिए क्या कम था। मन में उस कश्मीर का सपना साकार होने की प्रतीक्षा में वह काम करने लगी।